नमस्कार दोस्तों, Examophobia यूट्यूब चैनल में आप सभी लोगों का स्वागत है। जैसा कि सभी साथियों को विदित होगा कि हम लोग अपने यूट्यूब प्लेटफॉर्म के माध्यम से विभिन्न संस्थानों के यूपीएससी के लिए टेस्ट पेपर सॉल्व करवा रहे हैं। लेकिन टेस्ट पेपर के अलावा भी हम लोग जो है देखें तो यूपीएससी में जो है करंट का सेक्शन जो है बहुत पूछा जाता है, तो आप लोगों को करंट भी तैयार करके रखना पड़ेगा। तो इसी कड़ी में आज हम लोग देखेंगे कि जो विजन ने अपना pt365 का जो प्रोग्राम लॉन्च किया है, उसमें जो है एक राज्य व्यवस्था सब्जेक्ट है। तो राज्य व्यवस्था का भी जो है सेक्शन जो करंट से संबंधित जो है टॉपिक है, उन पे हम लोग आज चर्चा करने वाले हैं। ये जो करंट अफेयर है राज्य व्यवस्था से संबंधित, ये अप्रैल 2023 से दिसंबर 2023 के मध्य का है। तो इस कड़ी में आज जो है हम लोग पहले चैप्टर पे चर्चा करने वाले हैं, जिसके तहत जो महत्वपूर्ण टॉपिक आएंगे उन पे हम लोग चर्चा करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं आज की क्लास। आज हम लोग पहले चैप्टर पे चर्चा करने वाले हैं। पहला चैप्टर है संविधान से संबंधित मुद्दे, यानी इशूज़ रिलेटेड टू कॉन्स्टिट्यूशन। इसके तहत जो है हमारा पहला टॉपिक है कि मूल ढांचे का सिद्धांत है, यानी बेसिक स्ट्रक्चर डॉक्ट्राइन है। तो इसमें जो है आ, समझेंगे कि ये सुर्खियों में क्यों रहा और ये जो है आ, जो संविधान का मूल ढांचा है ये कैसे निर्मित हुआ, इसका बेसिक स्ट्रक्चर क्या है और इसमें क्या क्या जजमेंट जो है सुप्रीम कोर्ट द्वारा पारित किए गए और कब कब क्या क्या निर्णय आया। तो अभी देखा जाए तो ये सुर्खियों में इसलिए है कि अभी हाल ही में जो है एक ऐतिहासिक डिसीजन था केशवानंद भारती विवाद, ये 1973 का मामला है, उसके अभी जो है हाल ही में 50 वर्ष पूरे हुए हैं। और देखा जाए तो यह वाद जो है सुप्रीम कोर्ट द्वारा जो है मूल ढांचे के सिद्धांत को प्रतिपादित करने के लिए दिया गया था। अब बात करते हैं कि ये मामला था क्या। मामला यह था कि केशवान केशवानंद भारती विवाद जो है 1973 में सामने आया और यह वाद जो है केरल सरकार के विरुद्ध जो है दायर एक याचिका से संबंधित मामला था। और केरल भूमि सुधार अधिनियम उन्नीस के तहत जो है केरल सरकार द्वारा जमींदारों और मठों के पास जो है मौजूद भूमि अधिग्रहण करने का निर्णय लिया गया था। तो राज्य सरकार ने इस निर्णय को केशवानंद भारती बनाम केरल राज्यवाद में चुनौती दी और इस इस याचिका में जो है राज्य सरकार पर भारतीय संविधान के अनुच्छेद 25, 26 और 31 में जो निहित मूल अधिकार है उनके अतिक्रमण का आरोप लगा। किस पे लगा था? जो है राज्य सरकार पर यह आरोप लगा। और इस वाद की सुनवाई के लिए तेरह जो है न्यायाधीशों की एक पीठ जो है गठित की गई और यह सुप्रीम कोर्ट में गठित अब तक की सबसे बड़ी पीठ है। ठीक है, अभी तक इससे बड़ी पीठ गठित नहीं की गई है। ठीक है, और इसके तहत जो है इस वाद से जुड़े कुछ जो है प्रमुख प्रावधान हुए, जिनमें से देखा जाए तो पहला था कि मूल ढांचे के सिद्धांत को प्रतिपादित किया गया। तो सुप्रीम कोर्ट ने अपने निर्णय में कहा कि चौबीसवें संविधान संशोधन की वैधता को बरकरार रखा सुप्रीम कोर्ट ने, और साथ ही यह निर्णय दिया कि संसद को संविधान के किसी भी या सभी प्रावधानों, विशेष रूप से मूल अधिकारों सहित में संशोधन करने की शक्ति है। ठीक है, शक्ति प्राप्त है। लेकिन इसमें जो है कुछ जो है शर्तें भी लगाई गई, जिनमें से पहला यह है कि बशर्ते जो है संविधान संविधान संशोधन द्वारा या संशोधन द्वारा संविधान की मूलभूत विशेषताओं या मूल सिद्धांतों में परिवर्तन या उनकी क्षति अथवा लोप नहीं होना चाहिए। इसके अलावा इससे पहले एक वाद आया था उन्नीस सौ सड़सठ में, जो था गोलकनाथ वाद। तो इसमें सुप्रीम कोर्ट ने निर्णय दिया था कि अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ के तहत जो है संसद की संविधान में संशोधन करने की शक्ति असीमित नहीं है। और इसके अलावा कहा था कि कोर्ट ने यह भी कहा था कि संविधान के तहत जो है गारंटीकृत मूल अधिकारों को संविधान संशोधन द्वारा निरस्त या सीमित नहीं किया जा सकता। लेकिन जो है जब ये गोलकनाथ वाला वाद हुआ, इसके पश्चात जो है देखा जाए तो ये वाद आया केशवानंद भारती वाद। इसमें जो है सुप्रीम कोर्ट ने कह दिया कि यह निर्णय दिया कि संसद को संविधान की किसी भी या सभी प्रावधानों या मूल अधिकारों सहित में संशोधन करने की शक्ति प्राप्त है। तो अब देखते हैं ये ये विवाद कब कब सामने आए इनको क्रमबद्ध तरीके से। तो इसमें अगर इस डायग्राम के माध्यम से हम लोग समझे तो संसद जो है मूल अधिकारों सहित संविधान के किसी भी भाग में संशोधन कर सकती है। तो इसके लिए पहला वाद आया ए के गोपालन वाद आया उन्नीस सौ पचास पचास में। इसके बाद आया दूसरा वाद कौन सा आया, उन्नीस सौ इक्यावन में जो है शंकरी प्रसाद वाद आया। इसके पश्चात आया उन्नीस सौ पैंसठ में सज्जन सिंह वाद आया। फिर उन्नीस सौ सड़सठ में गोलकनाथ वाद आया, ठीक है। और जो है उन्नीस सौ इकहत्तर में जो है उन्नीस सौ इकहत्तर में आया जो है दो आ, जो है संशोधन किए गए संविधान में, एक जो था चौबीसवां, एक जो है पच्चीसवां, ठीक है। तो चौबीसवें में कहा गया कि संविधान संशोधन अनुच्छेद तेरह के अधीन विधि नहीं है, इसलिए संसद संविधान के किसी भी भाग में संशोधन कर सकती है। लेकिन जब पच्चीसवां संविधान संशोधन हुआ तो उसमें यह कहा गया कि धारा दो के तहत उचित मुआवजे उचित मुआवजे के साथ संपत्ति के मूल अधिकार में कटौती की गई और धारा तीन के तहत जो है नीति निर्देशक तत्वों को मूल अधिकारों पर प्राथमिकता दी गई। इसके अलावा अनुच्छेद उनतालीस बी और उनतालीस सी के लिए न्यायिक समीक्षा की शक्ति को प्राप्त किया गया इसके तहत। इसके अलावा जो वाद आया था उन्नीस सौ सड़सठ में गोलकनाथ वाद, इसमें कहा गया कि अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ ने इसके तहत जो है अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ ने संसद को संशोधन करने की शक्ति प्राप्त नहीं थी, शक्ति प्रदान नहीं की गई जो है सुप्रीम कोर्ट द्वारा। इसके बाद जो है दूसरा तर्क ये दिया गया कि संसद द्वारा मूल अधिकारों में संशोधन नहीं किया जा सकता। तो कुल मिला के इसमें निचोड़ ये निकला था कि संसद द्वारा जो है मूल अधिकारों में संशोधन नहीं किया जा सकता। लेकिन जब आ, आ, देखा जाए तो उन्नीस सौ इकहत्तर में जब, ठीक है, सुप्रीम कोर्ट ने कह दिया कि नागरिकों के मौलिक अधिकार सीमित है और संसद संविधान के किसी भी भाग में संशोधन कर सकती है। ये कथन किस में आया? उन्नीस सौ तिहत्तर की केशवानंद भारती वाद में। तो दोनों में डिफरेंस ये है, ठीक है, ये थोड़ा सा मतलब कि आ, समझ लीजिएगा, ये बहुत पूछा जाता है क्वेश्चन, ठीक है।
इसके बाद बढ़ते हैं आगे, तो न्यायिक समीक्षा की बात करते हैं। तो न्यायिक समीक्षा की शक्ति के बारे में, तो कोर्ट ने निर्णय दिया, ठीक है, कोर्ट ने निर्णय दिया कि न्यायिक समीक्षा की शक्ति जो है संविधान के मूल ढांचे का एक अभिन्न अंग है, ठीक है। इसी के तहत जो है ये जो केशवानंद भारती वाद हुआ था, इसी में ये निकल के आया कि कोर्ट ने निर्णय दिया कि न्यायिक समीक्षा की शक्ति संविधान के मूल ढांचे का अभिन्न अंग है। इसके अलावा एक अन्य निर्णय आया कि सुप्रीम कोर्ट ने न्यायिक समीक्षा की अपनी शक्ति को कम करने वाले हिस्सों को छोड़कर 25वें और 29वें संविधान संशोधन के अन्य भाग की वैधता को बनाए रखा। साथ ही यह भी कहा कि उद्देश्य का संविधान का भाग है, इसलिए इसमें संशोधन किया जा सकता है, ठीक है। ये तो बात, बात हो गई केशवानंद वाद की, ठीक है। तो लेकिन मूल ढांचे के बारे में बात कर रहे थे हम लोग, तो उस पर थोड़ा सा लौटते हैं, उसके थोड़ा सा एक्सप्लेनेशन को और जो है एक्सटेंड करते हैं। तो मूल ढांचे के सिद्धांत के अनुसार जो है देखा जाए तो संविधान में कुछ ऐसी मूलभूत विशेषताएं विद्यमान हैं जिन्हें संविधान संशोधन के माध्यम से संसद द्वारा संशोधित या निरस्त नहीं किया जा सकता, ठीक है। और भारत के संविधान में कहीं भी मूल ढांचा पद का उल्लेख भी नहीं किया गया। तो ऐसे मतलब स्टेटमेंट लिखे जा सकते हैं क्वेश्चन में, ठीक है। तो ये लोग, ये जो है स्टेटमेंट याद रखने के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। इसके अलावा देखा जाए तो कुछ सिद्धांत दिए गए हैं जो वर्तमान में मूल ढांचे का भाग है। पहला देखा जाए तो पहला दिया गया है कि भारत की संप्रभुता, दूसरा है नागरिकों की व्यक्तिगत स्वतंत्रता और सुरक्षा, यह भी मूल मूल ढांचे का भाग है। अगला है कल्याणकारी राज्य का निर्माण, तीसरा है जो है संविधान की सर्वोच्चता, चौथा है गणतांत्रिक और लोकतांत्रिक सरकार होनी चाहिए जो है। अगला है संविधान का पंथ निरपेक्ष और जो है संघीय स्वरूप होना चाहिए, यानी फेडरल स्ट्रक्चर जो है होना चाहिए, ठीक है। और जो है सभी धर्मों का सम्मान होना चाहिए, ठीक है। किसी के खिलाफ जो है धर्म के विरुद्ध जो है जाके मतलब कि भेदभाव नहीं होना चाहिए। अगला है विधायिका, कार्यपालिका और न्यायपालिका के बीच जो है शक्तियों का पृथक्करण होना चाहिए और सबके अपने अपने कार्य जो है डिसाइड होंगे तो सब अपना अपना कार्य करेंगे, इससे जो है भारत की जो डेमोक्रेसी है वो स्ट्रांग रहेगी। अगला है राष्ट्र की एकता और अखंडता बनी रहनी चाहिए। अगला है न्यायिक समीक्षा का अधिकार, ठीक है। अगला है मौलिक अधिकारों और राज्य की नीति निदेशक तथ्यों के बीच जो है सामंजस्य व संतुलन आदि जो है बने होने चाहिए। तो अब जो है बात करते हैं कि मूल ढांचे के सिद्धांत का महत्व क्या है। तो यह संविधान में जो है संशोधन की संशोधन करने की संसद की शक्ति को उचित रूप से नियंत्रित करता है और यह सुनिश्चित भी करता है कि संविधान एक जो है जीवंत दस्तावेज बना रहे, साथ ही अपने मूलभूत मूल्यों और सिद्धांतों को संरक्षित करते हुए समय के साथ बदलती परिस्थितियों के अनुसार कार्य करता रहे। इसके अलावा इसके तहत जो है कानून का शासन स्थापित हो, ठीक है, और शक्तियों का पृथक्करण हो, जैसा कि बताया गया कि जो है जैसे विधायिका है, कार्यपालिका है, न्यायपालिका है, इनकी शक्तियों का पृथक्करण हो, ये अपना अपने कार्य में लगे रहे, अपना कार्य ईमानदारी से करें, जिससे जो है भारत का लोकतंत्र स्ट्रांग रहेगा।
इत्यादि जैसे जो है कई सिद्धांतों को मूल ढांचे में शामिल किया गया है। ये भारत में जो है संवैधानिक कानून का आधार बन गए हैं। इसके अलावा यह भी सुनिश्चित करता है, ये जो है मूल, मूलभूत ढांचा सिद्धांत ये भी सुनिश्चित करता है कि संविधान का संघीय ढांचा कमजोर ना होने पाए। ठीक है, मतलब कि जो है हालांकि कुछ जो है अधिकार जो है केंद्र को ज़्यादा दिए गए हैं, स्टेटों को कम, लेकिन जो स्टेट को दिए गए हैं अधिकार उनमें जो है केंद्र दखल अंदाजी न करे और स्टेट भी अपना जो है आ, उसका फेडरल स्ट्रक्चर बना रहे और वो अपने तरीके से भी काम करे अपने स्टेट के अंदर। ठीक है, और अगला है कि यह संविधान की व्याख्या करते समय भारतीय न्यायपालिका के दृष्टिकोण को दिशा में बहुत ही महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। एक मूलभूत ढांचा का यह एक महत्वपूर्ण तथ्य है। इसके अलावा देखा गया कि एक इसका सब्स्टिट्यूट है कि जिला न्यायालयों की स्वतंत्रता के बारे में बात किया गया है, ये भी मूल ढांचा के अंतर्गत आता है। तो यहाँ पे देखा गया है कि ये भी काफ़ी सुर्खियों में था। ठीक है, तो ये सुर्खियों में क्यों था इसके बारे में बात कर लेते हैं। तो सुप्रीम कोर्ट ने जो है अखिल भारतीय न्यायाधीश संघ बनाम भारत संघवाद में फैसला सुनाते हुए स्पष्ट कर दिया कि जिला न्यायाधीशों की स्वतंत्रता भी संविधान के मूल ढांचे का हिस्सा है। ठीक है, इससे संबंधित कुछ तथ्य हैं। तो ये जो है स्ट्रक्चर है, ठीक है, जुडिशरी का हाई कोर्ट के नीचे के लेवल का, तो जो है उसके नीचे आता है जिला एवं सत्र न्यायालय। उसमें भी जो है दो भागों में डिवाइड किया गया है, जिसमें एक तरफ जो है सिविल और दीवानी मामले आते हैं, ठीक है, दूसरी तरफ जो है क्रिमिनल और फौजदारी के मामले सुने जाते हैं। ठीक है, तो सिविल और दीवानी मामले में एक उसके नीचे होता है अधीनस्थ न्यायालय, उस उसके नीचे होता है मुंसिफ कोर्ट, और क्रिमिनल फौजदारी मामले के नीचे होता है जो है मुख्य न्यायिक मजिस्ट्रेट की अदालत। ठीक है, और एक होता है न्यायिक मजिस्ट्रेट की अदालत। ठीक है, इस तरीके से इसका स्ट्रक्चर होता है। तब समझ लेते हैं इस वाद में निर्णय क्या निकल के आया। तो कोर्ट ने इस केस में फैसला सुनाते हुए कहा कहा कि जो है इसके कुछ बिंदुओं को डिफाइन किया और साथ ही न्यायपालिका ने कुछ सिद्धांतों पर प्रकाश डाला, जिसमें कहा गया कि जिला न्यायालय जो है हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट के बीच वेतन, पेंशन तथा अन्य सेवा शर्तों के मामले में देश भर में एक रूपता बनाए रखनी चाहिए। ठीक है, साथ ही शक्तियों के बारे में भी उसने जो है जो है अपना जो है एक वक्तव्य रखा, जिसके तहत कहा कि न्यायपालिका के पदाधिकारियों को विधायिका और कार्यपालिका के कर्मचारियों से अलग माना जाना चाहिए। ठीक है, ये एक एक रूप नहीं मानना चाहिए कि वो जो है मतलब कि वही जो है केंद्र के जो है जो है पद पे पद धारण किए हैं, या फिर मतलब कि उनको जो है एक जो है केंद्र के पद है उनके उनको अलग रखना चाहिए और जो न्यायपालिका के पदाधिकारी हैं उनको जो है अलग रखना चाहिए। ठीक है, अगला है कि पदनाम और सेवा शर्तों में एक रूपता रहे। ठीक है, जिसमें कहा गया कि जो है एकीकृत न्यायपालिका का अर्थ यह है कि एक राज्य के न्यायाधीशों की सेवा शर्तें व अन्य राज्यों में समान पद पर नियुक्त न्यायाधीशों की सेवा शर्तें जो है समान होनी चाहिए। मान के लेते हैं एक राजस्थान है, राजस्थान में जो है एक जुडिशरी के अंतर्गत एक स्ट्रक्चर है जहाँ पे जो है मेंबर जो है काम करते हैं या नियुक्त है। लेकिन वहीं उत्तर प्रदेश में देखें तो मान के चलते हैं एक न्यायाधीश की सैलरी मतलब कि डेढ़ लाख रुपया है, दो लाख रुपया है, लेकिन जो है वही देखें तो यूपी में जो है एक लाख बीस है, ठीक है, वो सब मतलब जो है समानता नहीं है। तो इसके बारे में कोर्ट ने कहा कि सारे जो है स्टेट में जो है या सेंट्रल लेवल में जैसे सुप्रीम कोर्ट के अंतर्गत देखे देखा जाए तो दिल्ली में भी जैसे डिस्ट्रिक्ट कोर्ट है, तीस हज़ारी कोर्ट है, ठीक है, यहाँ देखा जाए तो दिल्ली के जो है तीस हज़ारी कोर्ट में सैलरी काफ़ी ज़्यादा है, लेकिन वही हम लोग जाके देखते हैं छोटे डिस्ट्रिक्ट लेवल में यूपी के एक डिस्ट्रिक्ट में देखते हैं तो वहाँ जो है उनकी सैलरी काफ़ी कम है, ठीक है, उनको काफ़ी जो है मतलब कि जो मतलब एक्स्ट्रा जो है मतलब कि वेतन के अलावा जो मतलब कि जो भी मिलता है वो जो है मतलब कि अनुमान के हिसाब से जो दिल्ली में एक मतलब कि न्यायाधीश को मिलती है सैलरी वो जो है बहुत कम है वहाँ पे, ठीक है। इसके अलावा देखा जाए तो जिला न्यायालय के बारे में थोड़ा सा बात कर लेते हैं कि जिला न्यायालय होता क्या है। तो जिला न्यायाधीश जिले में सर्वोच्च न्यायिक प्राधिकारी है और अधीनस्थ न्यायपालिका का संगठन संगठनात्मक ढांचा, अधिकारिता और नामकरण राज्य निर्धारित करते हैं। इस कारण से जिला न्यायालयों की स्थिति एक राज्य से दूसरे राज्य में अलग हो सकती है, लेकिन जिला न्यायालय मुख्यतः तीन स्तरीय ढांचे पर आधारित है, ठीक है, त्रिस्तरीय है, ठीक है, ये कहा गया है, ठीक है। और जिला न्यायालयों की नियुक्ति जो है जो है पोस्टिंग और पदोन्नति जो है हाई कोर्ट के परामर्श से राज्य का राज्यपाल करता है, ठीक है। ये महत्वपूर्ण बिंदु है, इनको याद कर लीजिएगा। तो हम लोग आगे देखते हैं आ, कि अनुच्छेद 370 का निरसन, ठीक है, ये दूसरा दूसरी खबर है, तो इसके बारे में थोड़ा सा चर्चा कर लेते हैं। आर्टिकल 370 के बारे में आया है, ये सुर्खियों में क्यों रहा है ये जान लेते हैं। तो सुप्रीम कोर्ट की संविधान पीठ ने सर्वसम्मति से 370 को निरस्त करने के केंद्र सरकार के फैसले को बरकरार रखा। और मेन मुद्दा यह है कि ये जो है 2019 में शायद 5 अगस्त था, ऐसा कुछ दिन था, नई सरकार गठित होकर आई थी। उसी दौरान जो है केंद्र सरकार ने अनुच्छेद 370 के तहत जम्मू कश्मीर की विशेष दर्जे की स्थिति को समाप्त कर दिया था, ठीक है। उसमें संशोधन किए थे, समाप्त नहीं किया गया, ठीक है, ये कहना गलत होगा कि समाप्त कर दिया गया, उसके जो है कुछ बिंदुओं में संशोधन किया गया था, ठीक है। तो इससे संबंधित अन्य जो है प्रावधान क्या किए गए, तो 5 अगस्त 2019 को राष्ट्रपति ने संविधान जिसके तहत जो है जम्मू और कश्मीर पर लागू था, आदेश 2019 जारी किया था। और इस आदेश में कहा गया था कि भारतीय संविधान के प्रावधान बिना किसी अपवाद के जम्मू कश्मीर राज्य में भी लागू होंगे। इसके अलावा संसद ने जो है जम्मू कश्मीर पुनर्गठन अधिनियम 2019 भी पारित किया और इसके तहत कहा गया कि जम्मू और कश्मीर राज्य को जो है दो केंद्र शासित प्रदेशों में विभाजित किया जाता है। पहला किया गया जम्मू और कश्मीर को अलग, दूसरा जो है लद्दाख को अलग। और याचिकाकर्ताओं ने जो है संघ की इस कार्यवाही की जो है संवैधानिकता को सुप्रीम कोर्ट में चुनौती दी थी उस समय, जब ये सरकार ने जो है जम्मू कश्मीर पुनर्गठन अधिनियम 2019 लाया और जो है जम्मू कश्मीर का जो संविधान था उसको भी बदल दिया, ठीक है, 370 को बदल दिया, उसमें संशोधन कर दिया।
और साथ में दो यूटी बना दी, ठीक है। और साथ में जो है सुप्रीम कोर्ट का निर्णय क्या है उस पर चर्चा करते हैं हम, ठीक है। ये तो आ गया, ये तो बैकग्राउंड हो गया, हिस्टोरिकल बैकग्राउंड कि जो है सरकार द्वारा जो है उस वर्ष क्या कार्रवाई की गई और क्या घटित हुआ, उसका हिस्टोरिकल बैकग्राउंड, ठीक है। तो अब सुप्रीम कोर्ट ने निर्णय दिया कि अगस्त 2019 में जारी राष्ट्रपति की उद्घोषणा को बरकरार रखा गया है और कहा गया है कि उन्नीस सौ सैंतालीस में जम्मू कश्मीर के भारत में विलय के बाद उसकी स्वयं की कोई संप्रभुता नहीं रह गई थी, ठीक है। और सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि अनुच्छेद 370 संविधान में एक अस्थायी व संक्रमणकालीन प्रावधान था, ये कोई जो है परमानेंट जो है स्थिति नहीं थी 370 लागू होने की, ठीक है। ये जो है इसमें कोई स्टेबिलिटी नहीं थी परमानेंट की, ठीक है। तो इसलिए यहाँ पे कहा गया है इसको रद्द किया जा सकता है और सरकार ने जो है सही किया इसमें संशोधन करके, ठीक है। और कोर्ट ने कहा कि संसद किसी भी राज्य से उसका कोई राज्य क्षेत्र अलग करके उसे केंद्र शासित प्रदेश भी बना सकती है, ये जो है केंद्र सरकार के जो है अधीन है, उसके अधिकार क्षेत्र में आता है। साथ ही संसद कानून द्वारा किसी भी राज्य से किसी क्षेत्र को अलग करके दो या दो से अधिक राज्यों या राज्यों के कुछ हिस्से को आपस में मिलाकर या किसी भी राज्य क्षेत्र को किसी भी राज्य के एक हिस्से में मिलाकर नया राज्य बना सकती है। वो चुनी हुई सरकार है केंद्र की, ठीक, उसके पास अधिकार है ये, तो कर सकती है। साथ ही संविधान के अनुच्छेद तीन के स्पष्टीकरण एक के अनुसार अनुच्छेद तीन ए में प्रयुक्त शब्द राज्य में केंद्र शासित प्रदेश भी शामिल है, इसलिए वो जो है किसी भी राज्य को एक झटके में बदल के जो है यूटी में बदल सकती है, उसके पास ये अधिकार है। इसके अलावा सुप्रीम कोर्ट ने जो है एस आर बोम्मई मामले में भी दिए अपने फैसले को दोहराया और उसको जो है कोट किया और उसने कहा कि जो है राज्य में आपातकाल या राष्ट्रपति शासन के दौरान राष्ट्रपति की कार्रवाई न्यायिक समीक्षा के दायरे में आती है। साथ ही जो है ये तथ्य थे, लेकिन कुल मिला के यह है कि उसको जो है जो केंद्र सरकार का डिसीजन था उसको जो है सुप्रीम कोर्ट ने जो है बरकरार रखा। साथ ही अब देख लेते हैं अनुच्छेद 370 था क्या और इसका ऐतिहासिक की नोट क्या था, यानी ऐतिहासिक बैकग्राउंड क्या था। तो पहले बात कर लेते हैं हम लोग विलय पत्र की। तो अक्टूबर उन्नीस सौ सैंतालीस में जम्मू कश्मीर के जो अंतिम शासक थे राजा हरि सिंह, उन्होंने जो है एक आई ओ, आई ओ ए जो पे हस्ताक्षर किया था, यानी इंस्ट्रूमेंट ऑफ जो है एक्सेशन, ठीक है, इंस्ट्रूमेंट ऑफ एक्सेशन में साइन किया था। और इस विलय पत्र के माध्यम से वह अपने राज्य को भारतीय राज्य क्षेत्र में शामिल करने के लिए सहमत हो गए थे, ठीक है। तब जो है आ, देखा जाए तो जम्मू कश्मीर के लिए ये जो प्रावधान बना था ये अस्थायी प्रावधान बना था, क्योंकि जो है भारत का संविधान जो है 26 जनवरी 1950 को लागू हुआ, तब अनुच्छेद 370 को जो है संविधान के भाग 21 में जोड़ा गया और भाग 21 का शीर्षक था कि अस्थायी संक्रमणकालीन और विशेष उपबंध, ये इसका शीर्षक रखा गया। लेकिन देखा जाए तो अनुच्छेद 370 में जो है रक्षा, विदेश मामले, वित्त और संचार को छोड़कर अन्य सभी कानूनों को लागू करने के लिए संसद को राज्य सरकार की सहमति की आवश्यकता पड़ती थी। लेकिन अब देखा जाए तो भारतीय संविधान का अनुच्छेद जो पैंतीस ए है, इसके तहत जो है ये जो आ, आ, उत्पन्न हुआ ये 370 के तहत ही उत्पन्न हुआ पैंतीस ए, और अनुच्छेद पैंतीस ए में जम्मू कश्मीर राज्य के जो है स्थायी निवासियों तथा उनके विशेष अधिकारों और उन्हें मिलने वाली विशेष सुविधाओं का प्रावधान किया गया है कि जैसे हम लोग यहाँ से बाहर से जाते हैं, दिल्ली में रहते हैं, यूपी में रहते हैं, तो, तो वहाँ पे जाके मतलब कि असेट्स वगैरह नहीं खरीद सकते थे, वहाँ पे लैंड लैंड एसेट्स भी नहीं खरीद सकते थे, ठीक है, ये सब था मतलब कि, लेकिन जो है अब इसमें बदलाव किया गया है तो ये कर सकते हैं, ठीक है। अब बात करते हैं अनुच्छेद तीन की, ठीक है। तो अनु अनुच्छेद तीन में प्रावधान करता है कि संसद जो है कानून द्वारा नए राज्यों का निर्माण कर सकती है और मौजूदा राज्य के राज्य क्षेत्रों सीमाओं का नाम में परिवर्तन कर सकती है। और अनुच्छेद के पहले हिस्से में कहा गया है कि उपर्युक्त कानून के लिए किसी विधेयक को राष्ट्रपति की सिफारिश पर ही संसद के किसी भी सदन में पेश किया जाएगा। साथ ही यदि विधेयक किसी राज्य के राज्य क्षेत्र सीमा या नाम को प्रभावित करता है तो राष्ट्रपति ऐसे विधेयक को संबंधित राज्य विधान मंडल के विचार के लिए उसे भेज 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 सकता है या भेजा जाना चाहिए, ऐसा ये प्रावधान करता है। आगे बढ़ जाते हैं, देखते क्वेश्चन, देखते हैं अगला टॉपिक तीसरे नंबर का, राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र दिल्ली सरकार संशोधन अधिनियम 2023, ठीक है। ये आया तो काफ़ी विवाद हुआ, ठीक है, दिल्ली गवर्नमेंट और जो है आ, जो है केंद्र के बीच में, जिसके लिए जो है अरविंद केजरी साहब अरविंद केजरीवाल साहब थे, ये विभिन्न राज्य के जो है जो प्रमुख थे उनसे जाके मिल रहे थे कि जो है लोकसभा और राज्यसभा में इस जो है अधिनियम का विरोध किया जाए। इसमें जो है कांग्रेस ने भी आम आदमी पार्टी का साथ दिया। यहाँ तक की स्थिति ये बन गई कि जो है मनमोहन सिंह काफ़ी वृद्ध हो चुके हैं, लेकिन उनको भी जो है राज्यसभा के मेंबर थे तो उनको भी वोटिंग के लिए राज्यसभा आना पड़ा। ये तो हो गया एक पॉलिटिकल मसला, लेकिन वो इतना वृद्ध होने के बावजूद जो है राज्यसभा में वोटिंग के लिए आए, ठीक है। ये ये डेमोक्रेसी की इंडिया की ताकत है कि वो जो है अपनी जो है जिम्मेदारी निभाने के लिए वो राज्यसभा में पहुँचे कि वो एक राज्यसभा के मेंबर है और उनकी जिम्मेदारी बनती है तो वो अपनी जिम्मेदारी निभाने के लिए पहुँचे। ये खूबसूरती है, ठीक है, भारत के लोकतंत्र की, ठीक है। तो अब चर्चा करते हैं, ठीक है, इस न्यूज़ की। तो ये न्यूज़ सुर्खियों में क्यों थी, इसके बारे में चर्चा करते हैं। तो हाल ही में संसद द्वारा पारित किए गए राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र दिल्ली सरकार एनसीटीडी संशोधन विधेयक 2023 को राष्ट्रपति ने अनुमोदन राष्ट्रपति से अनुमोदन प्राप्त हो गया है और यह अब विधेयक अधिनियम बन चुका है, ठीक है। तो यहाँ पे जो है एनसीटीडी संशोधन अधिनियम के जो प्रावधान किए गए हैं, तो इसमें जो है देखा जाए तो पहला बिंदु यह है कि राष्ट्रीय राजधानी सिविल सेवा प्राधिकरण है, ठीक है। इसकी संरचना में पहले बात कर लेते हैं। तो इसमें जो है अध्यक्ष जो है दिल्ली का मुख्यमंत्री होगा और सदस्य सचिव होगा दिल्ली सरकार का प्रधान गृह सचिव और सदस्य होगा, मेंबर होगा दिल्ली सरकार का मुख्य सचिव। तो इसमें कहा गया है कि इस अधिनियम में एनसीसीएसए के गठन का प्रावधान किया गया है और इसका उद्देश्य जो है सेवाओं से संबंधित कुछ मामले हैं।
पहला है ट्रांसफर, पोस्टिंग, विजिलेंस और अन्य महत्वपूर्ण मामलों पर दिल्ली के एलजी को सिफारिश करना है। और जो है एनसीसीएसए के सभी निर्णय जो है उपस्थित और मतदान करने वाले सदस्यों के बहुमत के आधार पर लिए जाएंगे। और दिल्ली के प्रधान गृह सचिव और मुख्य सचिव दोनों की नियुक्ति केंद्र सरकार करेगी। यानी जो तीन मेंबर जो बनाए गए हैं, ठीक है, एक तो मतलब कि अध्यक्ष होगा दिल्ली का मुख्यमंत्री, एक होगा जो है प्रधान गृह सचिव, ठीक है, और दूसरा होगा मुख्य सचिव। और इनको जिनको वोट करना है इस पे जो है, ठीक है, कि किसकी ट्रांसफर पोस्टिंग होगी, ठीक है, ये भी जो है केंद्र के अधीन होंगे, ठीक है, इनको भी नियुक्ति होगी केंद्र सरकार के द्वारा आएगी, ठीक है। तो अब इसमें तो समझा ही जा सकता है कि मतलब कि वो क्या मतलब कि वो करने वाले हैं, ठीक है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। तो इसमें एलजी की शक्ति, एलजी के पास क्या शक्तियाँ गई हैं, तो ऐसे मामले में जिनमें जो है एलजी पूर्णतः अपने विवेक से कार्य करता है, तो इसमें जो है क्या जो निम्नलिखित तथ्य है, तो ऐसे मामले में जो दिल्ली विधानसभा की जो है विधायी क्षमता से बाहर है किंतु उन्हें एलजी को सौंपा गया है, या ऐसे मामले जहां एलजी को कोई न्यायिक या अर्धन्यायिक कार्य करने की आवश्यकता होती है, ठीक है। ये मतलब कि कुल मिला के मुख्य ये है, ये जो अधिनियम बना है इसमें जो है एलजी को काफ़ी जो है विस्तार दिया गया है, उसकी शक्तियों को काफ़ी विस्तार दिया गया है, जिसमें प्रमुखता से देखा जाए तो यह कानून एलजी के जो है विवेकाधिकार का विस्तार करता है, ठीक है। और इस तरह का, का जो आ, जो प्राधिकरण है, ठीक है, राष्ट्रीय राजधानी सिविल सेवा प्राधिकरण, इसकी सिफारिशों को स्वीकार कर सकता है या उन्हें पुनर्विचार के लिए वापस भेज सकता है, ठीक है। तो एलजी की यहाँ पे प्रमुख भूमिका ये आ गई कि अगर मान के चलो दिल्ली सरकार जो है कुछ भी मतलब कि किसी का अपॉइंटमेंट भी करना चाहती है तो वो जो है जो भी मतलब फाइल भेजेगी, ठीक है, वो जो है इस जो है अधिनियम के तहत जो है एलजी के पास जाएगा और वो मतलब कि उसके विवेक पर निर्भर करता है कि वो जो है उसको लागू करवाता है या नहीं करवाता है या पुनर्विचार के लिए वापस भेज भेज देता है। इस स्थिति में देखा जाए तो एलजी और एनसीसीएसए के बीच जो है मतभेद होने की स्थिति में एलजी का निर्णय ही अंतिम माना जाएगा। यदि इस ये जो मतलब कि जो है स्ट्रक्चर बनाया गया इसमें कोई भी मतभेद उत्पन्न होकर आता है, मान के चलो दिल्ली के जो सीएम है अरविंद केजरीवाल, वो नहीं चाहते कि ये जो है काम के लिए जो है मतलब कि हमें जो मतलब कि किसी की ट्रांसफ़र पोस्टिंग करनी है, हमें ये बंदा नहीं चाहिए, ठीक है, अपने दिल्ली में, ठीक है, हम इसके काम से संतुष्ट नहीं है, ठीक है, फाइल भेजी गई, लेकिन जो है अगर मान के चलो विवाद उत्पन्न हो गया, ठीक है, ठीक है, अड़े रह गए कि दिल्ली के सीएम अलग अड़े हैं कि हमें तो यही पर्सन चाहिए, और जो है एलजी साहब जो है इसमें आए तो उन्होंने कहा कि नहीं ठीक है, हम तो इसी को आगे बढ़ाएंगे, ठीक है। लेकिन जो है अब ये जैसे विवाद की स्थिति आ गई तो उसमें दिल्ली के सीएम कुछ नहीं कर सकते, ठीक है, उसमें जो है अंतिम निर्णय जो है एलजी का ही मान होगा।
इसके अलावा मंत्रियों द्वारा मामलों का निपटान, तो इसमें देखा जाए कि कुछ विशेष मामलों में आदेश जारी करने से पहले दिल्ली सरकार के मंत्रियों को मुख्यमंत्री और जो है मुख्य सचिव के माध्यम से उन मामलों को एलजी की राय हेतु उसके जो है समक्ष प्रस्तुत करना होगा। ये मामले कौन कौन से हैं? तो पहला है दिल्ली में शांति व्यवस्था स्थापित करने के मामले हैं, ठीक है, दिल्ली सरकार और केंद्र सरकार, सुप्रीम कोर्ट या अन्य राज्य सरकारों के बीच संबंध के मसले हैं, विधानसभा सत्र को बुलाना है और सत्रावसान एवं विघटन तथा ऐसे मामले जिन पर एलजी को अपने विवेकाधिकार से आदेश देना है। ऐसे मामलों में जो है, ठीक है, आ, देखा जाए तो एलजी की अनुमति बहुत आवश्यक है और उनके पास जो है समक्ष रिपोर्ट करना बहुत ज़रूरी है, ठीक है। इसके अलावा देखा जाए तो राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र दिल्ली की शासन व्यवस्था के बारे में बात की जाए, ठीक है, तो यहाँ पे देखा जाए तो केंद्र प्रदेश, केंद्र शासित प्रदेश यूटी के रूप में वर्गीकरण देखा जाए तो राज्य पुनर्गठन अधिनियम 1956 के तहत दिल्ली को एक यूटी के रूप में वर्गीकृत किया गया। कब किया गया? 1956 में, ठीक है। लेकिन जो है दिल्ली सरकार के प्रशासन के विकास के बारे में थोड़ा सा बात कर लेते हैं, स्ट्रक्चर ये कैसे बना। तो उन्नीस सौ इक्यावन में जो है इसे जो है भाग सी का राज्य बनाया गया, ठीक है, भाग सी का राज्य बनाया गया। और इसके जो है उन्नीस सौ बावन में जो है निर्वाचित मुख्यमंत्री के जो है निर्वाचित मुख्यमंत्री के साथ विधानसभा का सृजन किया गया, ठीक है, उन्नीस सौ बावन की बात है। और फिर जो है उन्नीस सौ छप्पन में ये से जो है यूनियन टेरिटरी का दर्जा प्रदान किया गया। और उन्नीस सौ छियासठ में क्या हुआ कि दिल्ली को सीमित प्रतिनिधि सरकार प्रदान करने के लिए दिल्ली प्रशासनिक अधिनियम पा, अधिनियम पारित किया गया। इसके पश्चात जो है उन्नीस सौ इक्यानवे आया तो यहाँ पे सिक्सटी नाइनवां संविधान संशोधन और G N C T D अधिनियम उन्नीस सौ इक्यानवे पारित किए गए। इसके पश्चात जो है 2021 में तो आपने देखा ही कि जो है G N C T D संशोधन अधिनियम 2021 पारित किया गया। तो हम यहाँ पे देखा जाए देखा जाए तो केंद्र शासित प्रदेश के प्रशासन का प्रावधान संविधान के अनुच्छेद दो सौ उनतालीस के तहत किया गया है। इस अनुच्छेद में यह लिखा गया है कि यूटीज का प्रशासन सीधे राष्ट्रपति या राष्ट्रपति द्वारा नियुक्त प्रशासक द्वारा किया जाएगा, जैसे कि एलजी साहब आते हैं, ठीक है। और एलजी कोई नेता नहीं होता, ठीक है, एक ब्यूरोक्रेट्स होता है, जैसे कि हम लोग देखते हैं जो है लद्दाख में, ठीक है, और जो है यहाँ पे भी देखते हैं दिल्ली में, ठीक है। विशेष दर्जा के बारे में बात की जा रही है तो एस बालाकृष्णन समिति की सिफारिशों के बाद जो है 69 में संविधान संशोधन संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ इक्यानवे द्वारा जो है दिल्ली को विशेष दर्जा प्रदान किया गया। साथ ही इसे राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र यानी एनसीटीडी के रूप में नामित किया गया। और इस संशोधन द्वारा संविधान के अनुच्छेद दो दो सौ उनतालीस ए ए जोड़ा गया और दिल्ली को विधानसभा एवं मंत्रिपरिषद से युक्त एक केंद्र शासित प्रदेश बनाया गया। इसके अलावा उपराज्यपाल जिसे एलजी कहते हैं, तो एलजी के प्रशासक के रूप में भी नामित किया गया। एलजी को यहाँ पे प्रशासक के रूप में नामित किया गया और वह दिल्ली सरकार की मंत्रिपरिषद की सहायता और परामर्श से कार्य करता है। लेकिन देखा जाए तो दिल्ली विधानसभा की शक्तियाँ क्या हैं, तो दिल्ली विधानसभा के पास जो है पुलिस, लोक व्यवस्था और भूमि को छोड़कर जो है राज्य सूची एवं समवर्ती सूची के विषयों पर कानून बनाने की शक्ति है और जो है संसद दिल्ली से संबंधित राज्य और समवर्ती सूची के सभी विषयों पर कानून बना सकती है। ठीक है, लेकिन देखा जाए जो है जीएनसीटीडी अधिनियम, तो इसके तहत देखा जाए तो दिल्ली राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र शासन अधिनियम उन्नीस सौ इक्यानवे के तहत दिल्ली विधानसभा और दिल्ली सरकार के कामकाज के लिए रूपरेखा तैयार करती है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, देखते हैं अगला जो है बिंदु है, चौथी न्यूज है जो है प्रिवेंटिव डिटेंशन। ठीक है, ये सुर्खियों में क्यों रहा है, तो हाल ही में सुप्रीम कोर्ट ने निर्णय दिया कि जो है प्रिवेंटिव डिटेंशन निवारक निरोध का केवल असाधारण परिस्थितियों में ही प्रयोग किया जाना चाहिए। अब समझ लेते हैं ये प्रिवेंट, प्रिवेंटिव डिटेंशन होता क्या है। प्रिवेंटिव डिटेंशन के बारे में जानते हैं तो इसका जो है अर्थ ये होता है कि अपराध करने से पहले ही किसी ऐसे व्यक्ति को हिरासत में लेना जो कानून और व्यवस्था के समक्ष खतरा उत्पन्न कर सकता है। यानी आप जानते हैं कि कोई व्यक्ति जो है ऐसा भाषण देता है किसी रैली वगैरह में जिससे जो है पुलिस को लगता है, ठीक है, या केंद्र सरकार को लगता है या किसी मतलब एजेंसी को लगता है कि ये व्यक्ति जो है कल को जो है जो है अपने जो है जो है स्टेट के लिए या सरकार के लिए या जो है कानून व्यवस्था के लिए या फिर मतलब किसी क्षेत्र विशेष के लिए खतरा बन सकता है या खतरा उत्पन्न कर सकता है, उसको जो है हिरासत में जो है ले लेती है जो है मतलब कि एजेंसी। ठीक है, जैसे हम लोग देखते हैं कि अभी जो है एक जेएनयू का एक स्टूडेंट था जो अभी जेल में है, ठीक है, नाम याद नहीं आ रहा मुझे, शायद उमर खालिद नाम था ऐसा कुछ, ठीक है, वो जो है सीए आया था तो उस समय जनवरी के समय जो है काफ़ी आंदोलन हो रहे थे दिल्ली में, ठीक है। लेकिन जो है ऐसा ही एक दूसरा मामला आया था जो मतलब कि सीए के विरोध में, जैसा मतलब कि एक बीजेपी के नेता थे जो कुछ कह रहे थे वहाँ पे पुलिस के सामने बयान दे रहे थे, लेकिन उस कंडीशन में ये कार्रवाई नहीं हुई थी, तो काफ़ी विवादास्पद है ये जो है प्रिवेंटिव डिटेंशन, ठीक है। लेकिन जो है मतलब कि है तो अब है मतलब कि ऐसा मतलब कि कार्रवाई करने का प्रावधान है और किया भी जाना चाहिए, लेकिन मतलब कि समानता बनी रहनी चाहिए इसमें, ठीक है। तो ऐसा व्यक्ति अभी तक कोई अपराध नहीं किया होता मतलब कि ऐसा व्यक्ति जो अपराध नहीं किया होता लेकिन एजेंसी को लग रहा होता है कि ये मतलब कि कल अपराध कर देगा तो मतलब कि काफ़ी मतलब कि जो है क्षेत्र विशेष का माहौल ख़राब होगा, दंगे भी भड़क सकते हैं, इसलिए उसे जो है अपने जो है कस्टडी में ले लेती है एजेंसी। लेकिन प्राधिकारियों को लगता है कि वह ऐसा कर सकता है, ऐसा अपराध वो कर सकता है क्योंकि उसने ऐसा कुछ भाषण दिया हो या ऐसी उसकी कुछ गतिविधियां हो जिससे एजेंसियों को शक होता है या फिर मतलब कि कुछ भी ऐसा निकल के आता है उसकी मतलब गुप्त सूत्रों से कि वो ऐसी प्लानिंग कर रहा है, तब भी जो है एजेंसी ऐसा कर सकती है। ऐसे में ऐसे में व्यक्ति द्वारा भविष्य में किसी अपराध को अंजाम देने से रोकने हेतु डिटेन यानी गिरफ्तार किया जाता है। इसके तहत जो है व्यक्ति को बिना कोई मुकदमा चलाए हिरासत में रखा जाता है। लेकिन भारत के अनुच्छेद बाईस वन और बाईस टू के तहत जो है गिरफ्तारी या हिरासत से सुरक्षा प्रदान करता है और प्रिवेंटिव डिटेंशन जो है कानूनों के तहत गिरफ्तार या हिरासत में लिए गए व्यक्ति पर संविधान के प्रावधान लागू नहीं होते हैं, जो अनुच्छेद जो है बाईस तीन में वर्णित है। ठीक है, यहाँ पे ये जो है निरर्थक हो जाते हैं। इस पर काफ़ी जो है बदलाव किए हैं। ठीक है, तो मतलब कि जो है एनआईए शायद अरेस्ट करता है तो उस समय जो है आ, जो क्या बोलते हैं कि जो है काफ़ी सेंसिटिव मामला है कि आतंकवादी गतिविधियों में जो है आ, जो है शक के आधार पे ऐसे गिरफ्तार करता है तो मतलब उसमें जमानत वगैरह नहीं मिलती। ठीक है, लेकिन जो है आगे बढ़ते हैं हम लोग अगले बिंदु की ओर। संसद को भारत की रक्षा, विदेशी मामलों और सुरक्षा से जुड़े मामलों के लिए प्रिवेंटिव डिटेंशन संबंधी कानून बनाने का अनन्य प्राधिकार है। उसके पास अधिकार है भारत की रक्षा, विदेशी मामलों और सुरक्षा से जुड़े मामलों के लिए। ठीक है, ये उसके पास अधिकार है। साथ ही राज्य की सुरक्षा, लोक व्यवस्था को बनाए रखना तथा आपूर्ति और सेवाओं के रख रखाव से संबंधित मामलों के लिए संसद के साथ साथ राज्य विधानमंडल भी कानून बना सकता है। इसके लिए कुछ कानून दिए गए हैं जिनमें जो है प्रिवेंटिव डिटेंशन के प्रावधान किए गए हैं। पहला है दंड प्रक्रिया संहिता, दूसरा है narcotic drugs and psychotropic substance act उन्नीस सौ पचासी। इसके अलावा अगला है गैर कानूनी गतिविधियां रोकथाम अधिनियम। ठीक है, ये कुछ जो है मतलब कि प्रक्रिया है, कानून है जिनके तहत जो है प्रिवेंटिव डिटेंशन किया जा सकता है, जिनमें ये प्रावधान है। तो यहाँ पे कुछ जो प्रावधान है उनके बारे में प्रिवेंटिव डिटेंशन से संबंधित कुछ संवैधानिक प्रावधान है। तो यहाँ पे देखा जाए तो अनुच्छेद बाईस ए में क्या कहा गया है कि किसी भी व्यक्ति को गिरफ्तारी के कारणों की जानकारी दिए बिना उसे कस्टडी में रखकर डिटेन नहीं डिटेन नहीं किया जा सकता या अपनी रुचि के वकील से परामर्श करने या बचाव कराने के अधिकार से वंचित नहीं किया जा सकता है। ये ऐसा संविधान में जो है प्रावधान है। ठीक है, और इसके लिए देखा जाए तो एक ही गोपालन बनाम मद्रास राज 1950 का एक निर्णय है जिसमें सुप्रीम कोर्ट ने प्रिवेंटिव डिटेंशन अधिनियम को स्वीकृति दी थी, ठीक है। लेकिन अब आगे बढ़े तो देखते हैं अनुच्छेद 22(2। तो 22(2 में ये कहा गया है कि प्रत्येक व्यक्ति जिसे गिरफ्तार किया गया है या कस्टडी में रखकर डिटेन किया गया है उसे ऐसी गिरफ्तारी की 24 घंटे के भीतर मजिस्ट्रेट के समक्ष जो है पेश किया जाना चाहिए, ठीक है। और किया भी जाता है, मैंने अभी देखा है, अभी जो है आज का ही एक न्यूज़ है, जो है यू हरियाणा का एक लड़का ना यूट्यूबर एल्विश यादव उर्फ सिद्धार्थ यादव, उसको आज जो है मतलब कि नोएडा पुलिस ने अरेस्ट किया है। और जो है उसका विवाद है कि सांप की जो है जहर का मतलब कि एक मामला चल रहा है, ठीक है। तो नोएडा पुलिस ने एफआईआर दर्ज की है और जो है आज ही सुबह जो है अरेस्ट किया और शाम तक उसे जो है मजिस्ट्रेट के समक्ष पेश किया। ये अनुच्छेद 22 के तहत वर्णित है, ठीक है। अब अनुच्छेद 22(3 के तहत देखा जाए तो उपर्युक्त दो खंड उस व्यक्ति पर लागू नहीं होंगे जो उस समय भारत के किसी शत्रु देश का नागरिक है या जिसे किसी प्रिवेंटिव डिटेंशन कानून के तहत गिरफ्तार या डिटेन किया गया है। तो मान के चलो ये ऊपर के जो दो अनुच्छेद में प्रावधान किए गए हैं ये जो है उस व्यक्ति पे लागू नहीं होंगे जो उस समय भारत के किसी शत्रु देश का नागरिक है, ठीक है। अगला है अनुच्छेद 22(4। तो 22(4 के तहत हम लोग देखते हैं कि किसी भी व्यक्ति को 3 महीने से अधिक की अवधि के लिए डिटेन नहीं किया जा सकता। हालांकि सलाहकार बोर्ड यह पुष्टि कर दे कि इस तरह के डिटेंशन के लिए पर्याप्त कारण मौजूद है, यानी पर्याप्त साक्ष्य मौजूद है, तो किसी व्यक्ति को 3 महीने से अधिक के लिए भी डिटेन किया जा सकता है, ठीक है। अगला है अनुच्छेद जो है बाईस सेवन बी। तो किसी व्यक्ति को सलाहकार बोर्ड की राय के बिना 3 महीने से अधिक समय के लिए डिटेन किया जा सकता है यदि संसद कानून द्वारा यह प्रावधान करती है कि ऐसे डिटेंशन की अधिकतम अवधि कितनी होगी, ठीक है, या परिस्थितियां, व्यक्तियों के वर्ग और ऐसे मामले जिन पर ऐसा कानून लागू हो सकता है। तो ये स्थितियां, स्थितियां बदल सकती हैं। लेकिन अब जो है एक दो जजमेंट है उन पे थोड़ा सा बात कर लेते हैं हम लोग। तो एक अगला जजमेंट था सिब्बन लाल बनाम उत्तर प्रदेश वाद था। इसमें सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि जो है अदालत जो है डिटेन करने की वास्तविकता या डिटेन करने के लिए कोर्ट में पेश तथ्यों की जांच करने में सक्षम नहीं है, ठीक है। लेकिन अगला जजमेंट आया तो उसमें जो है शंभुनाथ शंकर बनाम पश्चिम बंगाल राज्य जो वाद हुआ, तो इसमें जो है प्रिवेंटिव डिटेंशन की अवधारणा अपने आप पे कठोर है ये कहा गया और संविधान में गारंटीकृत मौलिक अधिकारों का उल्लंघन करती है। ये प्रिवेंटिव डिटेंशन जो मतलब कि ये थ्योरी है ये जो है व्यक्ति के मौलिक अधिकारों का उल्लंघन करती है। लेकिन कभी-कभी देश की सुरक्षा को बनाए रखने के लिए राज्य द्वारा इस तरीके के जो है अत्यधिक कठोर कदम उठाने आवश्यक है, ये भी मतलब कि जो है वहाँ के हाई कोर्ट ने ये टिप्पणी करी, ठीक है।
ठीक है, आगे बढ़ जाते हैं, देखते हैं जो है पांचवें नंबर की जो है न्यूज है व्यक्तित्व अधिकार। ठीक है, पर्सनैलिटी राइट्स है। ठीक है, ये सुर्खियों में क्यों था इसके बारे में चर्चा करते हैं। तो दिल्ली हाई कोर्ट ने बॉलीवुड के एक प्रसिद्ध अभिनेता के जो है व्यक्ति व्यक्तित्व अधिकारों को किसी तीसरे पक्ष द्वारा दुरुपयोग किए जाने से संरक्षण प्रदान किया है। इसके तहत देखें तो व्यक्तित्व अधिकार के बारे में बात करें तो ये होता क्या है, इसके बारे में थोड़ा सा चर्चा कर लेते हैं। तो व्यक्तित्व अधिकार से तात्पर्य है कि किसी व्यक्ति के निजता के अधिकार या संपत्ति के अधिकार के तहत उसके व्यक्तित्व की रक्षा करने के अधिकार से है। यानी माना जाए कि व्यक्तित्व अधिकार का मामला यह है कि नाम है, आवाज़ है उसकी, हस्ताक्षर है, छवियां हैं उसकी और जनता द्वारा आसानी से पहचाने जाने वाली किसी अन्य विशेषता को व्यक्त करते हैं जो किसी सेलिब्रिटी आदि के व्यक्तित्व का प्रतीक है। तो इन पे मसला क्या है उस पर आगे थोड़ा चर्चा करेंगे। तो भारत में व्यक्तित्व अधिकार क्या है, ठीक है, तो देश में जो है व्यक्तित्व अधिकार या उसकी संरक्षण का किसी भी कानून में जो है स्पष्ट उल्लेख नहीं है। हालांकि ये निर्णय जरूर कोर्ट द्वारा सुनाया गया, लेकिन हालांकि कोई जो है कानून में स्पष्ट नहीं है ये। हालांकि निजता के अधिकार और संपत्ति के अधिकार में इसके तत्व जो है विद्यमान माने गए हैं और भारत में व्यक्तित्व अधिकार में जो है दो जो है प्रकार के अधिकार का उल्लेख मिलता है हमें। एक है पब्लिसिटी का अधिकार यानी राइट टू पब्लिसिटी। यह किसी व्यक्ति की छवि या अन्य विशेषताओं को बिना उसकी अनुमति या जो है संविदात्मक जो है मुआवजे के व्यावसायिक रूप से दुरुपयोग होने से बचाने का अधिकार प्रदान करता है। यानी कोई भी नेता अभिनेता है, ठीक है, उसकी छवि को लेकर या अन्य विशेषताओं के, के बिना या उसकी अनुमति के, ठीक है, या फिर उसको कुछ मतलब कि कुछ उसकी चीज़ इस्तेमाल कर रहे हैं उसको बिना जो किसी मुआवजे के दुरुपयोग कर रहे हैं, तो उसके जो है बचाने का ये जो है पब्लिसिटी का जो है अधिकार है, राइट टू पब्लिसिटी, ये उसको जो है अधिकार देता है, उसको जो है शक्ति प्रदान करता है। यह ट्रेडमार्क अधिनियम उन्नीस सौ उन्नीस, उन्नीस सौ निन्यानवे, माफ़ कीजिएगा, उन्नीस सौ निन्यानवे और कॉपीराइट अधिनियम उन्नीस सौ सत्तावन जैसे कानूनों द्वारा जो है शासित होता है। ठीक है, जैसे कि मान के चलो आपने जो है कोई भी प्रोडक्ट बनाया, ठीक है, उसका नाम भी रखा बड़ा, बड़ा सोच विचार के, और जो है ट्रेडमार्क लेना चाह रहे हैं, लेकिन उसकी ट्रेडमार्क की वेबसाइट में जाके सर्च किया तो पहले से उस नाम का है, तो आप, आपने सोचा ज़रूर, लेकिन आप जो है उस नाम को ले नहीं सकते हैं, मिलता जुलता। लेकिन हाँ, कभी-कभी होता है कि इंडस्ट्री अलग होती है, तो आपको ज़रूर मतलब कि, और इंडस्ट्री और क्षेत्र भी बहुत महत्वपूर्ण है। मान के चलो आपने जो है, आ, जो है कोरियो नाम से जो है किसी कंपनी को बनाना चाह रहे हैं, लेकिन यही कोरियो कंपनी जो है आ, कपड़े बेचती है कहाँ पे, हैदराबाद में, लेकिन आप लोग रहते हैं दिल्ली में, ठीक है, दिल्ली में रहते हैं, आप कोरियो कंपनी यहाँ बनाना चाहते हैं, लेकिन वो तो कपड़े बेचती है, लेकिन आप जो है एजुकेशन प्रोवाइड करा रहे हैं, तो इस कंडीशन में जो है आप कुछ कोरियो एजुकेशन हब लगा के अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। तो इस कंडीशन में जो है हालांकि मतलब कि इसमें काफ़ी विवाद होगा, लेकिन मतलब कि आपको ये नाम मिल जाएगा। लेकिन जो है इसका मतलब ये नहीं है कि ये जो है आपकी छवि बिगाड़ने का काम है। जो हैदराबाद की कंपनी है अलग है और क्षेत्र अलग है, तो दोनों एक दूसरे के जो है मतलब कि अधिकारों को प्रभावित नहीं कर रहे हैं, ठीक है। अगला अगला बिंदु है निजता का अधिकार, ठीक है। इसमें किसी व्यक्ति के व्यक्तित्व को बिना उसके अनुमति के सार्वजनिक रूप से प्रदर्शित न करने का अधिकार शामिल है। इसमें जो है आ, जिसके तहत देखा जाए तो निजता का अधिकार मोटे तौर पर जो है संविधान के अनुच्छेद 21 और न्यायमूर्ति के एस पुट्टास्वामी जो मामला हुआ था 2018 में, इसमें सुप्रीम कोर्ट द्वारा दिए गए फैसले के तहत शासित होता है। अब देखते हैं कि अगर व्यक्ति की मृत्यु हो जाए उसके बाद जो है व्यक्तित्व अधिकार कै, कैसे बचते हैं या बचते हैं भी या नहीं है। तो इसमें देखा जाए तो प्रतीक और नाम के बारे में बात की जाए तो इसमें जो है प्रतीक और नाम अधिनियम 1950 था। यह कानून इस अधिनियम की अधिनियम की अनुसूची में सूचीबद्ध कुछ जो है गणमान्य व्यक्तियों के नामों और प्रतीकों के जो है अनधिकृत उपयोग पर रोक लगाता है, ठीक है। इसमें कुछ नाम दिए गए होंगे, ठीक है, अभी नहीं इसमें याद है, ठीक है, ना ही मतलब कि हमें जानकारी है ऐसा कि कौन कौन से नाम इसमें जो है जो है अनधिकृत किए गए हैं जिनको जो है नहीं इस्तेमाल किए जा सकते। और दूसरा है भारतीय दंड संहिता। यदि कोई व्यक्ति किसी मृतक या उसके परिवार की प्रतिष्ठा के खिलाफ नकारात्मक टिप्पणी करता है या अपमान अप, अपमानजनक सामग्री प्रकाशित करता है तो भारतीय दंड संहिता के तहत मानहानि का मुकदमा दायर किया जा सकता है, ठीक है। इसके अलावा जो है अंतर्राष्ट्रीय अभिसमयों के तहत जो है व्यक्तित्व अधिकार के बारे में बात करें तो वर्तमान में जो है पब्लिसिटी के अधिकारों के संरक्षण से संबंधित कोई स्पष्ट अंतर्राष्ट्रीय अभिसमय या संधि नहीं है अभी तक। हालांकि पब्लिसिटी संबंधी कुछ अधिकार निम्नलिखित अंतर्राष्ट्रीय अभिसमयों में से प्राप्त किए जा सकते हैं, जैसे रोम का अभिसमय है जो 1961 में आया। यह कलाकारों के अधिकारों, फोनोग्राम प्रोड्यूसर के अधिकारों और प्रसारण प्रसारण अधिकारों की रक्षा करता है। इसके अलावा जो है बौद्धिक संपदा अधिकार के व्यापार संबंधी पहलू है। ये समझौता हुआ उन्नीस सौ चौरानवे में। यह समझौता जो है फोनोग्राम फोनोग्राम प्रोड्यूसर व लाइव प्रदर्शन करने वालों के कुछ अधिकारों और प्रसारण अधिकारों की रक्षा करता है। इसके अलावा जो है विपो प्रदर्शन और फोनोग्राम संधि हुई। यह संधि विशेष रूप से डिजिटल परिवेश में कलाकारों और फोनोग्राम प्रोड्यूसर के अधिकारों की रक्षा करती है। तो इस तरीके से प्रावधान है, ठीक है।
तो यहाँ पे देखा जाए तो व्यक्तित्व अधिकारों से संबंधित जो है संवैधानिक प्रावधान किए गए हैं, जिसमें अनुच्छेद 21 के तहत कहा गया है कि किसी भी व्यक्ति को उसके प्राण या दैहिक स्वतंत्रता से कानून द्वारा स्थापित प्रक्रिया के अनुसार ही वंचित किया जाएगा, अन्यथा नहीं। ठीक है, और दूसरा है अनुच्छेद 300 ए के तहत संपत्ति का अधिकार प्रदान करता है। इस अनुच्छेद को चवालीसवें संविधान संशोधन अधिनियम 1978 के तहत संविधान में जोड़ा गया। इस अनुच्छेद के अनुसार जो है किसी भी व्यक्ति को उसकी संपत्ति से कानून के प्राधिकार के अलावा वंचित नहीं किया जा सकता। इसमें दो जजमेंट भी आए। पहला जजमेंट था कि दीपा जयकुमार बनाम जो है ए एल विजयवाद 2019 में आया। इसमें मद्रास हाई कोर्ट ने कहा कि किसी व्यक्ति की मृत्यु के साथ ही उसके व्यक्तित्व अधिकार भी समाप्त हो जाते हैं, ये जाएंगे। इसके अलावा उस व्यक्ति के व्यक्तित्व अधिकार उसके कानूनी उत्तराधिकारियों को विरासत में नहीं मिल सकते हैं। ये काफ़ी अच्छा जजमेंट था, ठीक है। लेकिन जो है एक अगला जजमेंट आया साक्षी मलिक बनाम वेंकटेश्वर क्रिश्चियंस प्राइवेट लिमिटेड और अन्यवाद 2021 में। इसमें बॉम्बे हाई कोर्ट के ने निर्णय दिया कि किसी अन्य व्यक्ति की छवि और विशेष रूप से उसकी निजी छवि का उसकी सहमति के बिना उपयोग करना गैरकानूनी होगा। ठीक है, यह भी काफ़ी अच्छा जजमेंट था। ठीक है, आगे बढ़ते हैं तो देखते हैं छठी नंबर की न्यूज जो हेट स्पीच से संबंधित है। तो ये सुर्खियों में क्यों था? तो हाल ही में सुप्रीम कोर्ट ने जो है हितधारकों से हेट हेट स्पीच की समस्या का स्थायी समाधान खोजने के लिए आपस में सहयोग करने की आवश्यकता पर बल दिया। साथ ही हेट स्पीच के बारे में जान लेते हैं। तो हालांकि हेट स्पीच को भारत के किसी भी कानून के अंतर्गत परिभाषित नहीं किया गया है और हेट स्पीच जो है आमतौर पर व्यक्तियों के एक समूह के खिलाफ घृणा को बढ़ाने का वक्तव्य होता है। इसके अलावा जो है हेट स्पीच को अभिव्यक्ति के विभिन्न रूपों में जो है व्यक्त किया जा सकता है। इन रूपों में देखा जाए तो चित्र है, ठीक है, किसी के चित्र में तोड़ मरोड़ की जा रही है, ठीक है, या गलत तरीके से शेयर किया जा रहा है, जैसे कार्टून बना दिया किसी व्यक्ति का, उसको पसंद नहीं आ जा आ रहा, ठीक है, मीम्स बनाए जा रहे हैं, वस्तुएं हैं, हाव भाव बिगाड़े जा रहे हैं और प्रतीक चिन्हों का प्रयोग किया जा रहा है उसकी फ़ोटो वगैरह में, ठीक है, ये सब। या फिर मतलब कि आ, ऐसा कुछ मतलब कि प्रतीक चिन्ह इस्तेमाल किया जा रहा है जो उसके नाम के साथ में फिट बैठता है, या उसने कुछ ऐसी भविष्य में हरकत की थी लेकिन ऐसा ही प्रतीक चिन्ह आप बना के भेज रहे हैं उसको जो है जो है मतलब कि हमारे बुंदेलखंडी में बोलते हैं बिराने के लिए, चिढ़ाने के लिए, ठीक है। और इसे ऑफलाइन या ऑनलाइन दोनों तरीकों से प्रसारित किया जा सकता है, ठीक है। आप जो है ऑनलाइन के माध्यम से ट्विटर, फेसबुक, डिजिटल प्लेटफॉर्म में कहीं भी शेयर कर सकते हैं, या ऑफलाइन माध्यम से आप मतलब कि चलते फिरते आप जो है उसको जो है ऐसा कुछ मतलब कि करते हैं, उसके बारे में वाचन करते हैं, ठीक है। अब बात करते हैं भारत में हेट स्पीच को नियंत्रित करने वाले कानून कौन से हैं।
तो संवैधानिक प्रावधान ये कहता है कि संविधान का अनुच्छेद उन्नीस दो सभी नागरिकों को वाक और अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता का अधिकार प्रदान करता है। हालांकि इस अधिकार पर अन्य बातों के साथ साथ लोक व्यवस्था, सदाचार या नैतिकता के संरक्षण हेतु जो है युक्ति युक्ति युक्त निर्बंधन लगाए गए हैं। साथ ही भारतीय न्याय संहिता 2023 आया, जिसके तहत कहा गया कि धारा एक सौ छियानवे वन जो है धर्म, नस्ल, जन्म स्थान, निवास, भाषा आदि के आधार पर किसी किसी विधिक समूहों के बीच शत्रुता को बढ़ाने बढ़ावा देने को दंडित करती है ये धारा, ठीक है। और धारा दो सौ निन्यानवे आई, किसी भी वर्ग के धर्म या धार्मिक विश्वासों का अपमान करके उसकी धार्मिक भावनाओं को ठेस पहुंचाने के इरादे से किए गए जानबूझकर और दुर्भावनापूर्ण कृत्यों के लिए दंड को परिभाषित करती है। तीसरा कथन है कि धारा तीन सौ तिरपन वन और तीन सौ तिरपन दो विभिन्न वर्गों के बीच जो है लोक हानि, शत्रुता, घृणा और दुर्भावना पैदा करने वाले किसी भी कथन, अफवाह या रिपोर्ट के प्रकाशन या प्रसार के कार्य को दंडित करती है। इसके अलावा जो है आया तीसरा कानून लोक प्रतिनिधित्व अधिनियम उन्नीस सौ इक्यावन। इसके तहत जो है इसके अधिनियम की धारा आठ में ऐसे व्यक्ति को चुनाव लड़ने से अयोग्य घोषित करती है जो वाक या अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता के अधिकार का गलत उपयोग करने का दोषी पाया जाता है। साथ ही धारा जो है एक सौ तेईस तीन ए और धारा एक सौ पच्चीस जो है निर्वाचन के संबंध में धर्म, मूलवंश, जाति, समुदाय और भाषा के आधार पर शत्रुता फैलाने वाली गतिविधियों को एक भ्रष्ट चुनावी आचरण मान रही है। साथ ही इन गतिविधियों को भी प्रतिबंधित करती है, ठीक है। और इसके अलावा जो है थोड़ा सा हेट स्पीच के मामले में जो कुछ न्यायिक निर्णय आए हैं, ठीक है, सुप्रीम कोर्ट के माध्यम से, तो उनमें हम लोग समझते हैं एक जो है मतलब कि इसमें जो है एक पत्रकार का भी मसला है, ठीक है, उसके बारे में थोड़ा चर्चा करेंगे। तो पहला वाद था प्रवासी भलाई संगठन बनाम भारत संघवाद 2014 का मसला है ये। तो सुप्रीम कोर्ट ने हेट स्पीच के नकारात्मक प्रभावों पर संज्ञान लेते हुए मामले की गहन जांच के लिए इसे विधि आयोग को सौंप दिया था, ठीक है। लेकिन जो है श्रेया सिंघल बनाम भारत संघवाद में जो 2015 में हुआ, इसमें सुप्रीम कोर्ट ने निर्णय दिया कि अनुच्छेद उन्नीस दो के अंतर्गत वाक या अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता पर उचित प्रतिबंध उचित प्रतिबंध केवल तभी लगाया जा सकता है जब यह हिंसा या सार्वजनिक अव्यवस्था का कारण बनती है, ठीक है, तब तक जो है इसको इम्प्लीमेंट नहीं किया जा सकता। लेकिन एक जो है महत्वपूर्ण निर्णय आया अमीश देवगन बनाम भारत संघवाद, ठीक है, ये एक पत्रकार है न्यूज़ एटीन के, ठीक है। तो इसमें जो है ये निर्णय आया कि सुप्रीम कोर्ट ने इसमें माना कि फ्री स्पीच यानी स्वतंत्र अभिव्यक्ति और हेट स्पीच के बीच अंतर करना काफ़ी महत्वपूर्ण है। साथ ही कोर्ट ने फ्री स्पीच के प्रतिस्पर्धी हितों को संतुलित करने तथा घृणा और सांप्रदायिक जो है असामंजस्य के प्रसार को रोकने की आवश्यकता को रेखांकित किया। तो इसमें जो है फ्री स्पीच और हेट स्पीच के बीच के विवाद को काफ़ी जो है संतुलित कर दिया और इसमें क्या हेट स्पीच है और क्या जो है फ्री स्पीच है, ठीक है, उसको भी डिफाइन किया, ठीक है। तो आगे बढ़ते हैं, देखते हैं अगला कानून जो था नागरिक अधिकार संरक्षण अधिनियम था जो 1955 में आया। इसकी धारा सात कहती है कि जो है कहे गए या लिखे गए शब्दों के माध्यम से या संकेतों या तस्वीर तस्वीरों द्वारा या अन्यथा अन्यथा जो है अन्य रूप में देखा जाए तो अस्पृश्यता को उकसाने और उसे बढ़ावा देने के विरुद्ध दंड का प्रावधान किया गया है। ठीक है, एक अगला कानून है कि धार्मिक संस्था दुरुपयोग निवारण अधिनियम जो 1988 में आया। इसकी धारा थ्री जी धार्मिक संस्थानों या उनके प्रबंधकों को जो है विविध धार्मिक समूहों के बीच जो है वैमनस्य या नफरत को बढ़ावा देने के लिए धार्मिक परिसरों का उपयोग करने से रोकती है। हालांकि इतना मतलब कि बारीक में जाने की जरूरत नहीं है, तो मतलब प्रावधान है, ठीक है, हम लोग पॉलिटी के का जो प्रावधान पढ़ रहे हैं इसके लिए ये दिया गया है। लेकिन जो यहाँ पे हो रहा था हेट स्पीच के मसले में बात हो रही थी, ठीक है, तो हेट स्पीच के मसले में जो है ऊपर के जो दो बिंदु थे प्रावधान, ठीक है, वो काफ़ी महत्वपूर्ण थे। लेकिन यहाँ पे जब धार्मिक मसले आ जाते हैं तब इसका उपयोग किया जाता है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, देखते हैं सातवीं नंबर की न्यूज। तो उपासना स्थल अधिनियम उन्नीस सौ इक्यानवे, तो ये सुर्खियों में क्यों है? तो हाल ही में सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि वह उपासना स्थल अधिनियम के तहत विवादित धार्मिक स्थलों से संबंधित मामलों की सुनवाई करने से अन्य अदालतों को रोकने का आदेश नहीं दे सकता। जैसा कि हम लोग देखते हैं यूपी में काफ़ी मसला चल रहा है, एक जो है ईदगाह मस्जिद का विवाद भी चल रहा है और एक जो है वहाँ चल रहा है जो है काशी विश्वनाथ में, ठीक है। तो ये मसला चल रहा है, तो ये मसला पहुंचा था मतलब सुप्रीम कोर्ट की इस पर जो है रोक लगाई जाए, लेकिन जो है सुप्रीम कोर्ट ने ये कहते हुए कि अदालतों को हम जो है आदेश देकर रोक नहीं लगा सकते सुनवाई करने से, ठीक है, और इस मामले को जो है खारिज कर दिया, ठीक है। प्लेस ऑफ वर्शिप एक्ट 1991, ठीक है। तो उपासना स्थल विशेष उपबंध अधिनियम उन्नीस सौ इक्यानवे है क्या, इसके बारे में जान लेते हैं, ठीक है। यह अधिनियम घोषित करता है कि किसी भी उपासना स्थल का धार्मिक चरित्र वही रहेगा जो 15 अगस्त दो हज़ार उन्नीस सौ सैंतालीस में था, यानी 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस के पहले जो, जो था तो वही बना रहेगा, उसके बाद जो है कोई भी चेंज नहीं किया जा सकेगा। मान के चलते हैं 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को किसी विशेष स्थान पर मस्जिद बनी थी, तो आगे भी जो है वो मस्जिद ही बनी रहेगी, भले उससे पहले वो वहाँ पे मंदिर के साक्ष्य मिले थे या मंदिर था, ठीक है, ये इसमें प्रावधान था। इसमें कहा गया कि कोई भी व्यक्ति किसी भी धार्मिक संस्थान संप्रदाय के उपासना स्थल को किसी अलग संप्रदाय या उसके किसी दूसरे वर्ग में परिवर्तित नहीं करेगा।
मान के चलते हैं कि मतलब कि आ, कोई भी व्यक्ति किसी भी धार्मिक संप्रदाय के उपासना स्थल को किसी अलग संप्रदाय या उसके किसी दूसरे वर्ग में परिवर्तित नहीं कर पाएगा। मान के चलिए कि जो है अब जो है पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस के बाद जो है किसी जगह जो है मस्जिद थी, ठीक है, तो अगर वहाँ साक्ष्य मिलते हैं मंदिर के तो ये जो है अधिनियम कहता है कि वहाँ पे वापस से मंदिर नहीं बन सकता, वो मस्जिद ही बनी रहेगी, ठीक है। और यह अधिनियम राज्य पर प्रत्येक उपासना स्थल के धार्मिक चरित्र को बनाए रखने, जैसा कि स्वतंत्रता के समय मौजूद था, का सकारात्मक दायित्व भी डालता है। इसके अलावा यह घोषणा करता है कि उपासना स्थल के स्वरूप को परिवर्तित करने के संबंध में सभी मुकदमे, अपील या कोई अन्य कार्यवाही जो 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को किसी भी अदालत या प्राधिकरण के समक्ष लंबित है, कानून लागू होते ही समाप्त हो जाएंगे, ठीक है। और इस अधिनियम के कुछ अपवाद हैं, जैसे कि <laughs> अयोध्या में भगवान राम का मंदिर बना, ठीक है, लेकिन जो है मतलब कि इसमें नाराज़ होने वाली बात नहीं है, काफ़ी उसमें साक्ष्य मिले थे, ठीक है, ना ही मतलब कि किसी से मतलब कि एक ही देश में रहा जा रहा है, ठीक है, किसी से जो है वैमनस्य नहीं रखना चाहिए, ठीक है, सब अपने भाई बहन है, ठीक है, तो ये सब नहीं रखना चाहिए, ठीक है। बन गया, भगवान प्रभु का मंदिर था, वो भी हमारे भाई हैं, ठीक है, जहाँ पे मस्जिद बनी, ठीक है, चलता रहता है, ठीक है। तो विवाद है, अयोध्या में विवादित स्थल को इस अधिनियम से छूट दी गई। इसके अलावा यह अधिनियम जो है प्राचीन स्मारक एवं पुरातत्वीय स्थल और अवशेष अधिनियम उन्नीस सौ अट्ठावन के अंतर्गत आने वाले स्मारकों व पुरातत्वीय स्थलों पर लागू नहीं होता है, ठीक है। और जो है तो जो है इसमें क्या हुआ, इसमें थोड़ा सा बारीकी है कि प्राचीन स्मारक एवं पुरातात्विक स्थल और अवशेष अधिनियम उन्नीस सौ अट्ठावन के अंतर्गत आने वाले स्मारकों और पुरातत्वीय स्थलों पर लागू नहीं होता है ये, ठीक है। ये काफ़ी जोर देने वाली चीज़ है जो हर जगह काम करती है और इसका काट निकालती है। ये जो है उपासना स्थल अधिनियम है उन्नीस सौ इक्यानवे, ये इसका काट निकाल लेती है, ठीक है। और कोई भी विवाद जिसका अं-, अंतिम रूप से निपटारा या निस्तारण हो गया हो, ठीक है, ये अपवाद है। और वे मामले भी इसमें शामिल नहीं है जो पहले से ही निपट चुके हैं या सुलझ गए हैं, ठीक है। और ऐसे किसी भी स्थल का कोई रूपांतरण जिसे पूर्व रजामंदी से किया गया है, यह भी अधिनियम के दायरे में नहीं आएगा, ठीक है। यदि दो मतलब कि समुदाय आपस में रजामंदी से कोई किसी को जो है ट्रांसफ़र करता है जो है मतलब कि अपना उपासना स्थल, तो उसमें ये जो है अपवाद है, उसमें ये छूट है। अब इसमें जुर्माने की बात करते हैं तो अधिनियम की धारा छः में इसके प्रावधानों का उल्लंघन करने पर जुर्माने के साथ अधिकतम तीन साल की सजा का प्रावधान किया गया है।
अब महत्वपूर्ण कुछ सुर्खियों पे बात कर लेते हैं। आठवीं नंबर की न्यूज में कुछ महत्वपूर्ण छोटे-छोटे बिंदु हैं। तो आया महत्वपूर्ण सुर्खियां कौन सी है? संविधान की आठवीं अनुसूची। तो उड़ीसा मंत्रिमंडल ने हाल ही में संविधान की आठवीं अनुसूची में कुई भाषा को शामिल करने के प्रस्ताव को मंजूरी दी है। एक वहाँ की रीजनल भाषा है कुई भाषा, याद रखिएगा, पूछा जा सकता है एग्जाम में, ठीक है। अब बात करते हैं भारत की संविधान की आठवीं अनुसूची है क्या। तो इसमें देश के आधिकारिक भाषाओं को सूचीबद्ध किया गया है। वर्तमान में 22 भाषाएं इसमें सम्मिलित है और मूल संविधान में केवल 14 ही भाषा थी, बाकी भाषाओं को बाद में जोड़ा गया संशोधन के माध्यम से, ठीक है। जिसमें देखा जाए तो सिंधी भाषा को उन्नीस सौ सड़सठ में और कोंकणी, मणिपुरी और नेपाली को उन्नीस सौ बानवे में इकहत्तरवां संविधान संशोधन करके इस सूची में शामिल किया गया। इसके पश्चात जो है 2003 में एक संशोधन किया गया जिसे बानवेवां संविधान संशोधन नाम दिया गया। इसके माध्यम से संथाली, डोगरी, मैथिली और बोडो भाषा को शामिल किया गया। अब बात करते हैं किसी भाषा को संविधान की आठवीं अनुसूची में शामिल होने से क्या लाभ होता है। इसी तरीके के स्टेटमेंट आपको क्वेश्चन में रख दिए जाते हैं और वहीं पे जो है स्लिप हो जाता है क्वेश्चन आपसे। तो पहला यह है लाभ क्या होता है कि भाषा के विकास के लिए सरकार से सहयोग प्राप्त होता है, साथ ही साहित्यिक अकादमी से मान्यता मिलती है, साथ ही इस भाषा की पुस्तकों को, पुस्तकों का व्यापक स्तर पर अनुवाद किया जाता है। इसके अलावा राज्य विधानसभा और संसद में बहस के दौरान इसका उपयोग किया जा सकता है। साथ ही अखिल भारतीय प्रतियोगी परीक्षाओं में इसका उपयोग किया जा सकता है। इसके इसके अलावा आरबीआई द्वारा नोटों पर अंकित भाषाओं में भी इसे शामिल कर लिया जाता है। अगला बिंदु है संविधान की नौवीं अनुसूची क्यों चर्चा में थी, इस पे बात कर लेते हैं। तो इसे प्रथम संविधान संशोधन उन्नीस सौ इक्यावन द्वारा संविधान में शामिल किया गया। इसके लिए संविधान में अनुच्छेद इकतीस बी जोड़ा गया और नौवीं अनुसूची में शामिल केंद्रीय और राज्य कानूनों को मौलिक अधिकारों के उल्लंघन के आधार पर अदालतों में चुनौती नहीं दी जा सकती। नौवीं अनुसूची में ये प्रावधान है। हालांकि सुप्रीम कोर्ट ने I R Coelho बनाम तमिलनाडु राज्य 2007 के मामले में फैसला सुनाया कि 27 अप्रैल दो हज़ार उन्नीस सौ तिहत्तर के बाद इस अनुसूची में शामिल किए गए कानूनों की न्यायिक समीक्षा की जा सकती है। साथ ही इस प्रकार के कानूनों को न्यायालय के समक्ष चुनौती भी दी जा सकती है यदि वे कानून के अनुच्छेद 14, 19 और 21 के तहत गारंटीकृत मूल अधिकारों या संविधान के मूल ढांचे का उल्लंघन कर रहे हैं, तब इसको चुनौती दी जा सकती है। अगला है बिंदु चुप रहने का अधिकार, राइट टू साइलेंस।
तो इसमें कहा गया है कि सुप्रीम कोर्ट ने स्पष्ट किया है कि सभी आरोपियों को चुप रहने का अधिकार है और जांचकर्ता उन्हें बोलने का, बोलने या अपराध करने के लिए स्वीकार करने, अपराध को स्वीकार करने के लिए मजबूर नहीं कर सकते। और चुप रहने का अधिकार जो है अनुच्छेद बीस तीन में निहित है। इस अनुच्छेद के अनुसार किसी को भी अपने खिलाफ साक्षी बनने के लिए मजबूर नहीं किया जा सकता। ठीक है, इसमें कहा गया हालांकि यह संरक्षण केवल आपराधिक कार्रवाई तक ही सीमित है और जिस व्यक्ति से सीमा शुल्क अधिनियम उन्नीस सौ बासठ या विदेशी मुद्रा प्रबंधन अधिनियम उन्नीस सौ निन्यानवे के तहत पूछताछ की जा रही हो उसे यह अधिकार जो है उपलब्ध नहीं है, क्योंकि उस कंडीशन में जो है बाहरी शक्तियों का हाथ हो सकता है और टेररिज्म का और देश की आंतरिक सुरक्षा को खतरा हो सकता है, इसलिए इन इन मसलों पे जो है ये छूट प्राप्त नहीं है। यहाँ तो जो है अगर पूछताछ की जाएगी तो आपको चुप रहने का अधिकार अनुच्छेद बीस तीन के तहत नहीं मिल पाएगा। इसका कारण यह है कि वह व्यक्ति किसी अपराध का अभियुक्त नहीं होता है और वह वकील रखने का हकदार भी नहीं होता है। ठीक है, इसके अलावा देखा जाए तो नंदिनी सतपथी बनाम पीएल दानी मामले में सुप्रीम कोर्ट ने कहा था कि किसी व्यक्ति को पुलिस स्टेशन की सीमा के भीतर किसी सवाल का जवाब देने के लिए मजबूर करना बीस तीन का अनुच्छेद बीस तीन का उल्लंघन हो सकता है। अगला था, अगला एक बिंदु है निजी क्षेत्र में स्थानीय लोगों के लिए आरक्षण, जिसमें देखा जाए तो पंजाब और हरियाणा हाई कोर्ट ने हरियाणा राज्य स्थानीय उम्मीदवारों को रोजगार अधिनियम 2020 को रद्द कर दिया, क्योंकि जो है इसमें कहा गया था कि इस अधिनियम के तहत जो है निजी क्षेत्र में तीस हजार रुपये से कम मासिक वेतन वाली नौकरियों में हरियाणा के स्थानीय लोगों को पिछहत्तर परसेंट रिजर्वेशन दिया गया था। ये प्रावधान हरियाणा सरकार ने लागू किया था, जिसको जो है पंजाब हरियाणा हाई कोर्ट ने निरस्त कर दिया। कानून बना के लेके आई थी सरकार, ठीक है, तो हाई कोर्ट ने इस अधिनियम को जो है असंवैधानिक घोषित किया और न्यायालय के अनुसार यह अधिनियम भारत के संविधान के भाग तीन के मौलिक अधिकार का उल्लंघन करता है। साथ ही कोर्ट ने अपने यह फैसले में कहा कि यह अधिनियम संवैधानिक नैतिकता का भी उल्लंघन करता है। साथ ही संवैधानिक नैतिकता का तात्पर्य जो है संविधान के मौलिक सिद्धांतों के पालन से है। तो आपको जो है संविधान के मौलिक सिद्धांतों का पालन करना चाहिए, उनका उल्लंघन नहीं करना चाहिए। साथ ही न्यायालय ने यह भी तर्क दिया कि एक राज्य इस तथ्य के आधार पर बाहरी व्यक्तियों के साथ भेदभाव नहीं कर सकता है, क्योंकि क्योंकि वे जो है उस राज्य से संबंधित नहीं है, यह नकारात्मक भेदभाव है, वे भी तो हमारे देश के नागरिक हैं, ठीक है, तो ये भेदभाव नहीं चलेगा, ठीक है। भले आपका आपका स्टेट है, स्टेट के अंदर आप चाहते हैं, ठीक है, कि आपके बच्चे नौकरी पाएँ, लेकिन जो अदर स्टेट में रहते हैं वो किसी और देश के निवासी थोड़ी हैं, वो भी है तो भारत के ही, ठीक है। इसके अलावा जो है आंध्र प्रदेश 2019 जैसे कुछ अन्य राज्यों ने भी इस तरीके के कानून बनाए थे, लेकिन उनकी भी बात जो है उनके हाई कोर्ट में अभी भी लंबित है, ठीक है, उन पर जो है अभी पूर्ण रूप से इम्प्लीमेंट नहीं किया गया है। अगला है अफर्मेटिव एक्शन।
ये क्यों चर्चा में था? तो अफर्मेटिव एक्शन के से तात्पर्य यह है कि सकारात्मक कार्रवाई यानी पक्षपात से है। इसे अमेरिका में कुछ विशेष पहचान वाले व्यक्तियों के खिलाफ पक्षपात के ऐतिहासिक प्रतिरूप से निपटने के लिए प्रयोग में लाया गया। इसके तहत जो है अमेरिका के कॉलेजों और विश्वविद्यालयों में अश्वेत, हिस्पैनिक तथा अन्य अल्पसंख्यक छात्रों के प्रतिनिधित्व को बढ़ाया जाता है। साथ ही भारत में आरक्षण अफर्मेटिव एक्शन एक उदाहरण है इसका। इसके माध्यम से ऐतिहासिक रूप से वंचित समूहों का शिक्षा, नौकरियों, सरकारी योजनाओं, छात्रवृत्ति और राजनीति में प्रतिनिधित्व बढ़ाया जाता है। ठीक है, और संविधान के अनुच्छेद पंद्रह चार और सोलह चार सरकार को आरक्षण से संबंधित प्रावधान करने की अनुमति भी प्रदान करती है। इसके तहत देखा जाए तो संविधान के, के दायरे से हटके देखा जाए तो सुप्रीम कोर्ट ने जो है इंदिरा साहनीवाद में रोजगार एवं शिक्षा दोनों में ओबीसी, एससी, एसटी के लिए आरक्षण 50% सीमा तय की, लेकिन इसमें भी विवाद चल रहा है। अभी हाल ही में देखा जाए तो विपक्षी पार्टियां जो है आ, कह रही हैं, अभी हाल ही में देखा जाए तो विपक्षी पार्टियां कह रही हैं कि हम जो है सत्ता में आएंगे तो जो है ओबीसी की जो है गणना करवाएंगे, कितनी ओबीसी है, जिसका जितना अधिकार जनसंख्या है उसको उतना अधिकार मिलना चाहिए। ठीक है, तो ये भी मतलब विवाद चल रहा है। अभी जो है इसके लिए जो है बाकायदा रोहिणी आयोग का गठन भी किया गया, उसकी रिपोर्ट आ गई है। अब उसको जो है सर, केंद्र सरकार ने उजागर नहीं किया है और 2024 के इलेक्शन भी होने वाले हैं, लेकिन नहीं उजागर किया। अलग अलग पार्टियां बन गई इसके इसके चक्कर में। ठीक है, कोई ओबीसी का नेतृत्व कर रहा है, कोई जो है निषादों का नेतृत्व कर रहा है, कोई जो है प्रजापतियों का जो है नेतृत्व कर रहा है। ठीक है, कोई जो है आ, आ, क्या बोलते हैं यादवों का नेतृत्व कर रहा है, और एक तो है अपने जो है आ, क्या बोलते हैं वो जो है अभी मंत्री बने हैं यूपी के, यूपी के अभी एक मंत्री बने हैं ना, पीला गमछा रखते हैं वो। ठीक है, हो वो भी अपना जो है अपनी बिरादरी का मतलब कि प्रतिनिधित्व कर रहे हैं। ठीक है, मंत्री बन जाते हैं, कभी जो है वो सपा के साथ अपने जो है जात को ले जाते हैं, कभी जो बीजेपी के साथ ले जाते हैं। तो इनके ऐसे लोगों का कोई क्रेडिबिलिटी नहीं है। ठीक है, ठीक है, मतलब आरक्षण है, ठीक है, अच्छी बात है मतलब कि, लेकिन जो है क्या है कि जो है हमने तो मतलब कि ऐसे ऐसे लोगों को देखा है जो मतलब कि ठाकुर बिरादरी से भी आते हैं, लेकिन उनके जो है गांव देहातों में देखो तो उनके खाने के लाले पड़े हैं बेचारे, जो है गरीब हैं। और ऐसे ऐसे लोग देखे हैं एस सी एस टी में कि शोषण होता है उनका। आज आज भी ये उपलब्ध है। मैं जाता हूँ मतलब बुंदेलखंड क्षेत्र में तो लोग जो है जो उच्च तबके के लोग हैं और निम्न तबके के लोगों का जो है मतलब कि नल में पानी भरने आ जाए तो पहले जो अगर वो पानी भर के चला जाएगा तो उसको छुएगा नहीं, और जो है उसके बाद जो है पानी भरने के बाद नल को नहलाएंगे और अपने बर्तनों को धोएंगे और पानी भर के लेके आएंगे और फिर उसके बाद खुद नहाएंगे जाके, कि उसने जो है उस बिरादरी को छू लिया। ठीक है, तो है तो मतलब कि जो है समाज में समस्याएं तो हैं ही, ठीक है, लेकिन जो है मतलब कि इसका जो है मतलब कि अगर मतलब शिक्षा को शिक्षा को और एजुकेशन स्ट्रक्चर को अगर हम लोग मजबूत करेंगे तो ये खामियां दूर हो जाएंगी। लेकिन मतलब कि अगर मान के चलो ये स्ट्रक्चर से बाहर आते हैं, जैसे हम लोग देखते हैं अभी मतलब कुछ लोग आईएएस बन जाते हैं फिर भी वो अपना एससी का रिजर्वेशन नहीं छोड़ते हैं, ठीक है, तो वो चीज़ भी मतलब आगे निकलना चाहिए। हम ये नहीं कहा जा रहा कि आप एससी का रिजर्वेशन छोड़ दीजिए क्यों उच्च वर्ग के लिए, क्योंकि जो है अगर आप अपना रिजर्वेशन छोड़ेंगे एससी के लिए तो जाहिर सी बात है कोई और एससी का कैंडिडेट आएगा आपसे ऊपर, क्योंकि आप तो जो है उच्च पद पे पहुंच गए, ठीक है, अब तो आपको कहने वाला कोई नहीं रहा कि आप जो मतलब किस बिरादरी से बिलोंग करते हैं, ठीक है। लेकिन जो है उसके चक्कर में आप ही के भाई बहन है ना, मतलब कि S C S T O B C में, ठीक है, वो भी तो मतलब कि गरीब गरीब तबके से बिलोंग करते हैं। अगर आप एक सीट छोड़ देंगे, आप सिलेक्टेड हैं, बहुत ऊंचे पद पे हैं, तो उसका जो है दुरुपयोग नहीं होना चाहिए, ठीक है। आपसे नीचे और भी एस सी एस टी के हैं, उनको आगे आने का मौका दीजिए। अब आप मत लीजिए, आपके परिवार में भी आते हैं, आप मतलब आप अपनी जो है स्थिति बेटर कर चुके हैं, तो आप उसे एस सी एस टी के रिजर्वेशन को छोड़ दीजिए। आप जो है जो गरीब तबके हैं, ठीक है, S C S T O B C में, उनको आगे आने का मौका दीजिए। बार बार आप ही थोड़ी रिजर्वेशन का उपयोग करते रहेंगे, ठीक है। तो काफ़ी सारे इसमें लूप होल्स हैं, ठीक है, सरकार को इसकी तरफ ध्यान देना चाहिए, ठीक है, कि एक ही मतलब कि घराना जो है मतलब कि O B C S C S T का उपयोग ना करता रहे, ठीक है। और भी मतलब कि बिरादरियाँ हैं S C S T O B C में, ठीक है, उनको भी ऊपर आने का जो है समाज के जो है उच्च वर्ग में आने का मौका मिलना चाहिए, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, ठीक है, अगला बिंदु है रंगनाथ मिश्रा आयोग, ठीक है। इसमें हम लोग देखते हैं रंगनाथ मिश्रा आयोग के बारे में, तो इसे आधिकारिक तौर पर धार्मिक और भाषाई अल्पसंख्यकों के लिए राष्ट्रीय आयोग के रूप में जाना जाता है और इसका गठन जो है देश में भाषाई और धार्मिक अल्पसंख्यकों से संबंधित अलग अलग मुद्दों को रेखांकित करने के लिए किया गया। आयोग ने अपनी रिपोर्ट 2007 में यह सिफारिश की सरकार से कि अनुसूचित जाति का दर्जा पूरी तरीके से धर्म से अलग कर देना चाहिए, साथ ही इसे अनुसूचित जनजातियों की तरह धर्म तटस्थ बनाया जाना चाहिए। और इसने जो है अपने सुझाव में कहा कि इस्लाम और ईसाई धर्म अपनाने वाले दलितों को अनुसूचित जाति का दर्जा प्रदान प्राप्त करने की अनुमति देने की सिफारिश की गई, ठीक है, इसके तहत, इस रिपोर्ट के तहत। आगे बढ़ते हैं तो एक है अनुच्छेद 355 के तहत क्यों चर्चा में रहा, ठीक है, इसके बारे में बात कर लेते हैं। तो अनुच्छेद 355 संविधान के भाग 18 अनुच्छेद तीन सौ बावन से 360 तक में निहित आपातकाल से संबंधित प्रावधान का एक हिस्सा है। इसके तहत कहा गया कि संघ का यह कर्तव्य होगा कि वह बाहरी आक्रमण और आंतरिक अशांति से प्रत्येक राज्य की रक्षा करे और साथ ही संघ का यह कर्तव्य है कि वह प्रत्येक राज्य की सरकार का संविधान के उपबंधों के अनुसार चलाया चलाया जाना सुनिश्चित करे, ठीक है। अगला बिंदु है पैदल चलने का अधिकार, राइट टू वॉक। तो यहाँ पे देखा गया कि पंजाब पैदल चलने का अधिकार लागू करने वाला देश का पहला राज्य बन गया है, ठीक है। और यह अधिकार जो है एनएचएआई सहित सड़क स्वामित्व वाली सभी एजेंसियों के लिए सड़क पर फुटपाथ और साइकिल ट्रैक की सुविधा प्रदान करना अनिवार्य कर दिया गया है।
ठीक है, तो ये वाला टॉपिक यहीं पे समाप्त होता है। ठीक है, हम जो है कल जो है इसी के जो है एक दूसरे वीडियो के तहत जो है दूसरे चैप्टर को लेकर हाजिर होंगे। तब तक लिए tata bye bye, good night.